तो आज की वीडियो में एक बहुत जादा स्पेशल चीज में खरीद के लिए के आज चुका हूँ ये एक नॉर्मल आर्सी कार जैसी दिखाई दी रही है पर एक्शुल में ये एक ड्रिफ्ट करने वाली टैक्सी और इसकी स्पीड बहुत जादा दी गई है ये हैं होंग कॉ टैक्सी ये बहुत चेतरी के से ड्रिफ्ट कर सकती है इसकी टॉप स्पीड 60 किलो मीटर पर आवर तक चा सकती है तो आज फड़ाफट से करेंगे इसकी अन्बोक्सिंग और बहुत सारी आर्सी कार्स के साथ इसकी फाइट करेंगे रेस करेंगे और मेरे बास एक सूपर बा इसके अंदर जाइरो सेंसर भी दिया गया है तो बॉक्स को इस तरफ से मैं उपन कर लेता हूं गाई आपने तक इस वीडियो पर लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक करो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन पे भी जरूर से ओन कर देना यह इसक टायर बिल्कुल रोल्स रॉइस के टायर जैसे ही दिये गहें क्या ही चम चम आ रहे हैं भाई साब अच्छा तो यह कार सिर्फ टू वील ड्राइव है पीछे की टायर के अंदर मोटर दी गई है यहां पीछे की तरफ से यह इस तरीकी की दिखाई देर है पीछे और सामने इसकी lights proper तरीके से काम करती है, यहाँ पे bumper है, build quality इसकी मेरे को बहुत जादा solid लग रही है, नीचे एकदम सपाट है, यहाँ पे इसका rechargeable battery compartment है, suspension भी ये car के अंदर दिया गया यार, मेरे को नहीं लगा था कि ये taxi जैसी दिखाई देनी वाली car के अंदर suspension भी आता है, तो इसको steering है, steering सच महार काफी जादा बड़े साइस का है, यहाँ पे इस तरीकी का system भी देखने को मिलेगा, यह इसका trigger है, उपर की तरफ दो nobs है, यहाँ पे चार स्विचस दिये गए, यह इसका on-off स्विच है, तो इसके साथ drift करानी के लिए plastic वाले tires भी दिये गए, spanner है, screwdriver है, charger दिया गया है, तो इसकी battery यहीं पे ही दी गई है, और एक चीज में आपको बताना भूल गया था, यहाँ पे LED strip बार भी दी गई है, अगर आप इसको night में चलाओगे ना यार, यह बहुत ही जाला गजब की दिखाई देगी, एक काम करते हैं, इसको open करके इसके अंदर आती है, brushless motor भी आती है, मैंने brush वाली motor खरीदी है, यह 43T वाली motor है, यहाँ पे इसका ESC है, इसके अंदर इसका gyro sensor भी दिया आ गया है, यह drift वाली taxi के साथ रेस करानी के लिए मेरे पास एक super RC bike भी आ चुकी है, इन दोने के बीच में रेस कराएंगे, उसके बाद टाक्सी स इसे drifting RC कार है, आप इसे बहुत अच्छे दरीगी से drift करा सकते हो, साथ में race वागेरा भी करा सकते हो, कि अंदर भी suspension है, अब यह एक muscle car जैसी है, दिखाई देती है, सामने से इसका look देखवार कितना ज़्यादा जबर्दस है, अगर इसका comparison में यह हमारी drift वाली taxi के साथ करा इसके साथ मिलती है, इस तरीके की steering, यह completely gyro steering है, इस से ही आप यह कार को control कर सकते हो, यहाँ पे इसके उपर बहुत सारे gears वगेरा मिलते हैं, कार को अलग अलग तरीके से चलाने के लिए बहुत सारे buttons भी दिये गए, तो चलोगा इस फड़ावट से इन सभी के बीच में पह करने वाला हूँ, सबसे पहले taxi को test करते हैं, देखते हैं, रोड की उपर यह drift कर पाईगी, या फिर नहीं, oh my god, यह proper तरीके से drift नहीं कर पार ही, यार, actually में यही जो cars है, indoor में drift कराने के लिए ही build की जाती है, बाकि इसकी speed तो भाई, too much दी गई है, मैंने बिल्कुल भी नह इसकी जादा speed चले की और इसके brakes इतने जादा खतरनाक होगे, तो बार से drift taxi का indoor टेस्ट में करने वाला हूँ, यहां से इसकी lights को हम लोग control कर सकते हैं, इसके अंदर indicator भी है, साथ में headlight भी है, और नीची की तरफ एक LED strip बार भी दी गई है, यह नाइट में बहुत ही कमाल की दिखाई देती है, सामने के tires के अंदर gyro sensor भी दिया गया, इस वज़े से सामने के wheels अपने आपको सीधा करने की यहां पे कोशिश कर रहे हैं, अब यहां पे इसको drift कराने की कोशिश करते हैं, no doubt car बहुत speed चल रही है, पर यह car proper तरीके से drift नहीं हो रही है, ज़्यादा तर जो है, यह जाकर दिवारों से इस तरीके से टकरा रही है, एक चीज में भूल गया थार, इसके अंदर यह wheels लगाना, एक काम करते हैं, यह threaded wheels को अटा के, अब इसके drift वाले wheels लगा के देखते हैं, दोनों के अंदर difference आप देख सेथे हो, यह tire के उपर बिलकुल भी grip नहीं द की गई है, अब drift कराते हैं, ओ भाई, इस बार दिवार कमाली हो गया है, यहाँ पे, पीछे का टायर काफी ज़्यादा स्पीड से गूम रहा है, इस वज़े से सामने के टायर को बहुत अच्छे तरीके से drift करने का मौका मिल चुका है, और यह tires दालने के बाद, कार बहुत ह ओसम तरीके से drift करने लगी है, तो इस तरीकी काफ को drift करने के लिए थोड़ी सी smooth surface की चुरत पड़ती है, और यह कार को drift करा गया, और मेरे को तो मजा ही आ गया, ठीके गईस, अब मैं चलाने वाला हूँ, steering Lamborghini police car को देखते हैं, यह indoor में किस तरीके से चल पाती है, इसके steering के में बाई, अलक लेवल का मज़ा आता है, खास तोर पे, indoor में, देखो कितनी smoothly, इसका steering यहां पे work कर रहा है, all वगेरा भी दिया गया है, यहां से इसको on-off कर सकते हो, साथ में इसके doors वगेरा भी यही से ओपन और close कर सकते हो, पर यह एक rally RC car भी है, इसको भी एक बार चला के देखते हैं, road के उपर क्या यह drift कर पाईगी, आफिर नहीं, no doubt इसकी भी speed बहुत जादा दी गई है, पर यह car बिल्कुल भी drift नहीं कर पा रही है, इसके तो मैंने drift वाले tires भी लगा दी है, पर जब मैं इसको drift कर रहा हूँ, यह car reverse में गोल गोल गूमे जा रही है, अगर मै इसको indoor में drift कर रहा हूँगा, तो no doubt बहुत अच्छे दरीकेस है, drift करेगी, ओके guys, अब मैं race कराने वाला हूँ, drift taxi versus Lamborghini, car के बीच में देखते हैं, इन दोनों में से कौन है, सबसे जादा फाल, taxi पहले आगे निकल गई थी, पर Lamborghini ने इसको काफी अराम से overtake कर दिया है, Lamborghini बहुत जादा आगे निकल चुकी है, अब दोनों के अंदर में gear shift करने वाला हूँ, second gear में मैंने taxi को डाल दिया है, oh my god, second gear में डालते ही, इसकी speed अचानक से बहुत जादा बढ़ चुकी है, और ये काफी अराम से Lamborghini को हरा चुकी है, race में, यार Lamborghini इतने ज़ादा distance से हार जा और एकदम constant speed पे चल रही है, super bike पूरी try कर रही है, इसको over tick करने के लिए पर मेर को नहीं लगता गई, super bike ये drifting taxi को जरा भी हरा पाएगी, क्योंकि drifting taxi की speed काफी जादा दी गई है, बहुत जादा distance बढ़ चुका है, दोनों के बिच में clear ली यहाँ पे भी drift taxi जीच चुकी है, अब drift taxi की में race कराने वाला हूँ, hellcat RC car के साथ, देखते हैं दोनों में से कौन जीता है, इस बार भी drift taxi थोड़ी से आगे निकल चुकी है, यहाँ पे, hellcat पूरी कोशिश कर रही है, इसको over tick करने के लिए, पर drifting taxi बहुत जादा speed है, दोनों काफी दूर ते जा चुकी है, बहुत जादा fast driver, drifting taxi को कम मत समझना, almost अब इसको यह over tick करने ही वाली थी, पर जाहिसे ही मैंने दोनों के अंदर gear change किया है, रैली कार की speed बहुत जादा बढ़ चुकी है, और यह काफी दूर तक निकल चुकी है, oh my god, मैंने बिल्कुल भी नहीं सुचे थे कि रैली कार, यह drifting अब RC drift taxi की fight होने वाली है, RC super bike के साथ, देखते हैं इन दोनों में से कौन है, सबसे जादा powerful, दोनों को मैंने काफी दूर से टकरा दिया है, दोनों टकर खाने के बाद थोड़ा का पीचे हट गेते हैं, पर taxi ने दूसरी बार टकर मार के bike को पूरी तरीके से लिटा के रख अब इन दोनों के बीच में मैं fight कराने वाला हूँ, देखते हैं यह drift RC taxi यह Lamborghini police car को हरा पाईगी है, तकर लगने के बाद इसने पुटी तरीके से Lamborghini police car के उपर शड़ाई कर दी है, आप यहां पे दोनों को भी प्रोपर तरीके से grip नहीं मिल पार रही है, मेरको ने लगता क कोई भी हार मानने को तायार है और दोनों के बीच में आपे टाइ हो चुगा है, ठीक है अब मैं completely off road में आचुका हूँ, इन दोनों के बीच में एक रसी को मैने बाण दिया है, अब Thogo 4 करा के देखते हैं, देखते हैं तोनों में ने से कौन जीता है, यहां पे दोनों ही का कोशिश कर रहें एक दूसरे को खेंशने के लिए ड्रिफ्ट टैक्सी ने यहां पर थोड़ा-थोड़ा करके खेंशना चालू कर दिया है लंबरगीनी पुलिस कार को ओ माइगोड मेर को लगा था कि इन दोनों के पीच में वापक से टाई हो जाएगा पर ड्रिफ्ट कार ने कमाली कर दिया यार अब यह दो पावरफुल आर्सी कार्स के पीच में मैं फाइनल फाइट कराने वाला हूँ देखते हैं आप कौन जित्ता है कौन किंग बन पाता है दोनों के पीच में टककर बराबर की हुई है दोनों एक दूसरे को पीचे ठकलने की कोशिश कर रहे है और रैली कार ने तीरे-धीर करके टैक्सी को पीचे ठकेल के रख दिया है ये रेसिंग रैली आर्सी कार बहुत ज़ाधा फास्ट भी है और बहुत ज़ाधा पावरफुल भी है आज तो इसने सबी को दूल चटा के रख दिये गॉज आप मुझहीं नीचे किमेंट करके प यूसुफ थैंक्यू दोस्तों इतने नेचे कमेंट करने के लिए कर दोस्तों आपको भी चाहिए शाउट आउट तो इस वीडियो पर कर दीजे लाइक नीचे कर दीजे कमेंट बाई दोस्तों